पिर आपको बताई गया था कि उत्तोलक के बारे में लीवर क्या होता है लीवर कितने प्रकार का होता है और उस पे नुमेरकल भी सॉल्व किये थे और लीवर का हम मेकेनिका एड्वांटे निकलना भी सीखे थे फिर हम पुली की बारे में पढ़ रहे थे बताई गया तक कि पुली क्या होता है और पुली कितने प्रकार का होता है वाले हम पढ़ थे एकल घिरनी सिंगल पुली के बारे में जहां से एक पुली का प्रयोग करते हैं फिर हमने पुली के निकाय के बारे में पढ़ा सिस्टम पुली सिस्टम पुली का मतलब यह होता है जब किसी जब किसी मसीन में एक से अधिक पुली को आपस ने जोड़ दिया जाए और हम वर को पावर को ट्रांसफर करें यानि हम इंपुट को दें इंपुट के रुपे हम प्रयास लगाते हैं और भार को उठाएं तो उसे हम अपगार की घिरनी का का निकाहे सिस्टम पुली सिस्टम हाफ उली तो बहुत इंपॉर्टन टॉपिक है इस पर जबूर कुछ नपकुछ आपसे जरूर्ज पुचा जाएगा एक जाम में सिस्टम साफ पुली तो सिस्टम आप पुली तीन प्रकार का होता है जो हम लोग अ है फोथ सिस्टेमाप रॉफ्वनिकाय कि अहां दूसरा है जुटी निकाह सेकेंड नेृ तीस्टांप वह कि आती संथ्राइब तृत ओने का है थॉअड सिस्टेम अपफ ले पीजिस्टाइब कि तीन पूली होती है perch छिस्टम दूसरा है सेकंड सिस्टम और तीसरा है थोर्ड सिस्टम तीन सिस्टम होता है जिसके बारे आपको पढ़ना है इसे हैं अब इस निकालना हम दों सीखेंगे बहुत इंपॉर्टेंट है बहुत असान है सबसे पहले हम दिखेंगे सिस्टम आप पुली के बारे में हम कई प्रकार के पुली को आपस में जोड़ते हैं अब जोड़ने का तरीका क्या होता है उसकी बारे में देखेंगे आसान तरीका है फिगर बनाने का फिगर बनाना पहले हम सीखेंगे फिर हम लोग इसको ब्रॉ करेंगे वाले हम देखेंग सिस्टम के बारे में हैं कि सिस्टम आप पुली कैसे होता है देखिएगा बहुत सिंपल तरीका है बनाने का कि हमने एक दिवाल को बना दिया और इसकी सायता से हम पुली को जोड़ते हैं पुली कि यह पहला पुली हम रख देंगे यह दूसरा पुली हम हर एक पुली का सेंटर लाइन बना दे रहा है आइसी में लोग फीगर को बनाएंगे आप पुली की संग्या कितना भी रख सकते हो ठीक है यह हमने पांच बना दिया यानि हम पांच पुली को रखना चाते हैं सबसे पहला जो पुली होगा आपको करना क्या है यहां पर एक सर्कील बना देना है यह जो सर्कील होगा यह पुली को पहले पुली को प्रदर्शित करता है यह पने लीडिया फिर यहां पे हम लोगे अरी हमने एक सर्क्ल बना दिया हुआ है कि या कि सारे सर्कल का साइज आप बनाऊंगे तो छोब पास किस्टा से यह मार्चर सरकी किसा अन्ये चाल कि सबभ सब्सक्राइण आसानी रहे बंथे नादे Ricky इधर एक पुली हो गया यह सेंटर बनाया और हमने यहां पर एक पुली बना दिया है जो पहला पुली हम दिखाएंगे उस पुली को हम फिक्स कर देंगे इस पुली को हम लोग फिक्स कर देते हैं यह पुली हमारा फिक्स हो गया इसको हम लोग बोलेंगे क्या अचल पुली अचल पुली घ्रनी अच फिर पुली यानि यह अपने जगा पर फिक्स हैगा बाकी जो पुली हो उपर की तरफ गती करेगी या नीचे की तरब गती करेगी लेकिन जो पहला पुली है वह आपका फिक्स रहेगा फिर क्या करेंगे यहां पर हम एक रस्ती लेंगे और उस रस्ती से इसको जोड़ेंगे कैसे जोड़ते हैं देखिएगा हमने एक रस्टी लिया ये रस्टी इसके उपर पास हुआ अब फिर यहाँ पर आ करके मिल गया फिर यही रस्टी इधर जाएगा ठीक है और इसको जाकर के एक रस्टी से हमने ऐसे जोड दिया यानि ये एक रस्टी है एक रस्टी हमने लिया इसके साथा इस दो फुली को आपस में जोड दिया फिर क्या करेंगे फिर हम दूसरी रस्टी लेंगे ये रस्टी हो गया इसको हमने यहां पर जोड दिया ये रस्टी कैसे पास हो रहा है यहां से रस्टी गिया है इसके surface के उपर, ईसीधे उपर जा करके हमने इसको जोड़ दिया है। फिर हम तीसरी रस्ती को लेंगे, यह रस्ती इधर जोड़ दिया है। फिर हम एक रस्ती लेंगे, इसको इधर जोड़ दिया। एक दम simple तरीका है, आप इसको बना सकते हो। बहुत है असान तरिके से हमने सिस्टम को बना दिया है यह फुली हो गया इस टू डो फोर यह 5 पुली हम लगाये हैं उनलिट की संग्या को आप जेंज बी कर सक्ते हैं अलग में करना को करते हैं कूली की आता से हम किसी लॉट को ठाते हैं हम यहां पर रोड को उठाएंगे लोड को उठाएं कैसे देखिए हमने यहां भार डबलू डबलू रग दिया है उस डबलू को हम उठाना चाहते हैं और यहां पर प्रयास लगाते हैं यानि इंपुट आपको हो गया पी और आउटपुट क्या है डबलू आप जैसे एक्जामपल लीजे कुए का कुए में आ े ची भार होगा वो हमें डबलू ले लिया है और वोड्व को उठाने के लिए जितना हम इंपुट फोर्स लगाते हैं वह आपका हुजाएगा पी यानि पी और डबलू के केस को हम दómoदे टेंग नहीं होगा इसमें टेन्शन होगा तनाव्ट होगा यानि अत्ना ही भार हमारा उठेगा अब देखते हैं आप कर जकते हो यह जो रश्ची जुड़ा होगा है इसमें टेंशन होगा तनाव होगा रस्ती में कभी भी कंप्रेशन नहीं हो सकता देखिए एक रस्ती है रस्ती को खी सकते हो लेन क्या कभी रस्ती को दवा सकते हो नहीं इसका मतलब रस्ती में हमेशा तनाव बल ही उत्पन होता है टेंसन ही उत्पन होता है कभी भी कंप्रेशन उत्पन नहीं होता हो गया कि दूसरा वाला पुली है इसमें होगा उसकर हमने लेग लेग और तीसरा पुली है इसमें एक ही यह हो गया इधर भर यह आप को वह यह न दे पहल का घी न's कि इसका मतलब यह कि कि संख्या कुली की संख्या से एक कम रहेगी कि जो पहला वाला है उसमें दो पुली को जोड़ा हुआ है इसका निकालेंगे हम लोग मेकैनिकन इड्वांटेज बहुत तरीका है मेकैनिक आड्वांटेज्ज निकालने का कैसी देखिये आप देखते हैं कि यहाँ पर हम P को उठाते हैं तो यहाँ बाष वहार W उठेगा निकलते हैं P को आप खीचिए जब आप इसको नीचे की तरफ घिचेंगी तो आप कहेंगे यह जो पुली होगा ऊपर की तरफ जाएगा जो यह पहली पुली है यह तो फित कहा लेकिन बाकि जो चार पुलियां है यह उपर या नीचे की तरफ गति करेगी इसलिए उसको बोलता है चल पुली पुली आप यहां पर पी फोस्स लगाते हैं और यहां से आप भार डबलो को उठाते हैं देखते हैं हमें निकालना क्या है हमें निकालना है विलास्टी रेशियो वेग अब भार का विस्थापन यह फार्मूला उता है प्रयास का विस्थापन बड़े भारका विस्थापन अब देखेंगे कितना होगा भार का विस्थापन City कितना होगा आप यहां पर पी जब डबलू लोट को उठाते हैं जिए यह रिफ होता है् वह फी चलता है दृहां 40 सुनेंगे यह दूरी चलेगा तो यह वाला देखिए यदि यहां से उठकर के यह दूरी उपर चला जाए तो यह वाला और उपर जाएगा यह वाला और उपर जाएगा यह वाला और उपर जाएगा इसका मतलब यह चलेगा तो इसी के सपाले तो यह दूरी यह चलेगा तो जो दूरी होगी ये भी उपर जाएगा तो ये टू यक्स हो जाएगा और ये क्या होगा ये इसका दो गुना हो जाएगा ये इसका दो गुना हो जाएगा इसका मतलब यह हो गया कि प्रयास जो चलता है ये दो गुने में चलता है suppose करेंगे कि यदि पुली की संख्या यन हो पुली की संख्या यन हो जैसे यहां पर आपने कहा यदि ये दूरी यक्स चलेगा तो ये कितना चलेगा तब तू इंटू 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 इं यहां पर हो क्या रहा है यहां पर हम कह सकते हैं कि यदि पुलियों की संख्या यंद्ध हो तो यहां पर यहां पर है कि यहां पर पुलियों के इसका इन पुली के संख्या हो तो यहां पर लोग पार्फ यहां पर जाएगा आप जानते हैं आदर्स मचीन के लिए कोई भी मसीन आदर्स मसीन नहीं होती है लेकिन हम मानते हैं आदर्स मसीन के लिए कि अ कि मेकेनिकल एडवांटेज की वेल्यू विलास्टी रेशियो के वायावर होती है यहां फ्र MIKE को होती है लेकिन यदी यदि घिरनी का भार हो घिरनी का भार नगड़ ना हो जैसे यहां पर हमने क्या किया है घिरनी की भार को जीरो मान लिया है लेकिन तो इसकी जो वैलू है उसको नहीं माना यह को छोड़ने यह हो यह भी घिरनी का भाइन नगड़ नाव कुछ लटकाय हुआ है इस पुली का भार्ष डॉमन है है यह जाए है क्या capable of क्या देखे यह 2 यहीइ तारफ है यह बहुझ्ट में दरफ़ है और जो पुली का भार हो का जो भार्लिवन हो किसूदर काम करता है नीचे की तरफ सुट्टी दीवन प्लस इसी वंडिनली टिवन टिवन ट्वटर अप्लो in सिपनीं न् vontade mm आपन टुट्वां तू इससे त्रीके से शचिंड वाले का यह तोह गया पुली और अबूली टू के लिए दूसरे पुली कला देखेंगे डी टू और टीकि तुट याने टू टी टू टू इकवल टो इसमें क्या हो जाए गा नीचे की तरफ में कुति टी टो पिलब डबलो टूड देखते साथ टी टूट आर्यहां पर टेंसर काम कर रहा है ज़्या नीचे की तरफ टी वन और इस पुली क हबार तो जाएंगा टी वन प्लस डबलो टू यानि कहा दकते हैं T2 equal to T1 by 2 plus W2 upon 2 क्या कह सकते हैं इसको कह सकते हैं T2 equal to T1 T1 की value रखेंगे capital W by 2 plus W1 by 2 by 2 plus W2 by 2 यानि कह सकते हैं क्या T2 equal to T2 equal to W upon 2 का square plus W1 upon 2 का square plus W2 upon 2 इसमें एक conclusion आ रहा है conclusion क्या रहा है ऐसे ही suppose को T3, T4, T5 ऐसे निकालते जाएंगे इसी प्रकार इसी प्रकार T1, T1 का मतलब क्या हो गया यदि पुली के संख्या यन हो यदि पुली के संख्या यन हो तब कैसे solve करेंगे तो T1 equal to हो जाएगा देखें यहाँ पर T2 था यहाँ टू का इसपा है तो लहाँ तू पर आफ यन प्लस यहां टू था यहां पर यहां पर 2 वाई यहां पर T2 है यहानी टू है तो के पावर कितना है when का है तैसे चाहरा तक यह जाएगा आप का डवलू य यंई पान टू तक जाएगा ठीकले डवल्लू अपन तू तक जाहेगा है कि अब इसको करेंगे कैसे डेखिये टी उन एक्वल तू यदि यदि तू टू टीघाःथ। यदि टू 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 तो टीघाःथ। कह मोन लें तू टीख्बर घृसे इंग कि इंखल। कमोन यह में आपिछ्डव कॉन टू टू तीख़्ाः नुहां है। क्लास डभूटू अपाण सबस्च इंट्क इंट्वब्लू ट्रस्ट डॉ-star एसी लिसकते हैं यह लिसकते हैं ली सकते हैं में यलिओं नुटू ड्रेशाम 10 अलुब्लू ऴर स्ट्ज्ट्ट डबू प्लस्तों 2 डलू ट्ब्लसुकशाइर डबू-5 प्लस S1 यह आपका फ्रमला हो गया है यदि W1 इकल टू W2 इकल टू W3 यानि सभी यह सब्सक्राइब कीजिए कि सभी पुली का भार बराबर है तो जाएगा TN इन्टो 2 to the power of N इकल टू capital W प्लस W2W प्लस 2 का स्कुरी डबलू प्लस S1 यह कर सकते हैं TN इन्टो 2 to the power of N इकल टू capital W प्लस W को कॉमन लेंगे यह हो जाएगा 1 plus 2 plus 2 का स्कुर्य प्लस S1 आपका क्या होगा फूट पॉर अफ एन होगा आप दे सकते हो कि यह आपका जीपी में है मैथमेटिक शाप लोग पढ़ा होगा एपी जीपी का फामुला तो इसको आप जानते होंगे यह सी अनिकल्ट होता है क्या है एक अपार मैनस मन यह फामला होता है गुरुत्तर स्टेडी में जीपी में जीपी में जीपारिक प्रोगेशन में यन पदों के यो का फामला यह होता है एक मलदा क्या होता है पहला पद वह बन हो जाएगा आर क्या होता है दोनों का नुपार टू अपान वन तू हो जाएगा इन्टू एन माइनस वन अपान नीचे हो जाएगा तू माइनस वन या कह सकते हैं ती एन इकपिटल डबलू अपान तू तू पार अफ एन या ऐसे लिख दें कैपिटल डबलू स्मॉल डबलू कोट टू इपार हो जाएगा टियन निकालने का टियन का मलब क्या हो गया टेंसन हो गया तुन हो गया यहाँ पर जो टुन की वैलू गी वैलू वह सी की बर्म दून के पेयाबर हो गई तो भी मेकैनिक अद्वांटेज इकोल टो क्या होता है डबलू बाइपी तो डबलू की वैलू अपान टू तो पार अपन इन टू पी इंटू इस संक्या चार है तो इसमें जो एक तो फिक्स होगा अब बाकी तीन क्या होंगे मूबल होंगे एक अचल्पुली होगा वाकी तीन क्या होंगे चल्पुली होंगे अपको यादो गा एक पिंड जिसका भार 640 नूटन है उसे 128 नूटन के प्रयाजवारा संतुरित करता है इसकी दच्छता निकलना है और घरसर निकलना है निकलते हैं पहले हम विलास्टी रेसियो निकालेंगे आपको पता है कि घर्नियों के प्रथम निकाय में जो विलास्टी रेसियो होता है वो 2 to the power of n होता है 2 to the power of n कब होगा जब पुली के भार को consider ना किया जाए लेकिन जब पुली के भार को consider करेंगे तब फॉर्मला हमार जाएगा डवलू इंटू 2 to the power of n अपन कैपिटल डवलू प्लस इस्माल डवू 2 to the power of n माइनस बन यह फॉर्मला हो जाता है जाता है तो 2 to the power of n क्या होती है गतिसील पुल्यों के संख्या याद रखेंगे कुल पुल्यों के संख्या नहीं गतिसील तो इसमें गतिसील कितने होंगे तीन होंगे तो जाएगा 2 to the power of 3 यानी 8 यह हो गया हमारा विलास्टी रेशियो एक पल टू आठ यह आ गया अब निकालना हमें मेकेनिकल आडवांटेज के मेकेनिकल एडवांटेज एकल याद होता है डव्लू वाई पी तो डव्लु की वैलू को निकालेंगे डव्लू की वैलू दिखे दिया है शेसो चालेस न्यूटन भार दीखी दिया हुआ है एक पिंड जिसका भार शेसो चालेस न्यूटन है उसे 128 न्यूटन के प्रयास वारा संतुरित कियाता है तो शेसो चालेस बटे 128 यह हमारा यह में एडवांटेज निकल गया इसको हम लोग करेंगे तो इसकी वैलू आ रही है पांच यह में एक एडवांटेज हो गया ध्यान दीजेगा जब आदर्स मसीन होती है तो विलाश्टी रेशियों की वैल्यू मेकैनिकल एडवांटेज के बराबर होता है क्योंकि एफिशं है इटा से होता क्या है मेकैनिकल एडवांटेज अपान विलाश्टी रेशियों और सौ से गुड़ा कर देंगे तो यह जो दच्छता आएगी यह परसेंटेज में आ जाएगी यह हो जाएगा मेकैनिकल एडवांटेज कितना है पांच विलाश्टी रेशियों कितना है आपको बताए गया था कि मसीन को जब क्लासिफाइब करते हैं तो मसीन तीन प्रकार के कौन-कौन से वाला है आदर्स मसीन जिसकी एफिसेंसी सो परसेंट होती है जिसकी एफिसेंसी सो परसेंट होती है दूसरा होता है रिवर्सिवल मसीन जिसकी एफिसेंसी पचास परसेंट से लेकर के सो परसेंट के बीच में होती है तीसरी होती है तीसरी होती है सेलफ लॉकिंग मसीन जिसकी पचास पर्सेंट से कम होती है यह पूछाए किस टाइब की मसीन है ता बोलोगे यहाँ रिवर्सिवल मसीन होगी क्योंकि इसकी एफिजनसी 50% से ले करके 100% के बीच में आ रही है यह यह जिसनसी निकाल लिया अब क्या निकालना है घरसड घरसड में जो हान ही होता है उसका धार को बताए गया था ंए पी माइलओ डब्लू अपान quindi इस यो फी ऐा थक यानि एफ रिए जू टू फिक्शन घरसर के कारड घरसड के कारड प्रयास में नुकसान तो पी माइनस पी की वेलू कितना है पी की वेलू अब दे सकते हो 128 न्यूटन है माइनस डबलू भार कितना है 640 अपन विलास्टी रेशियो कितना है 8 साल्व करेंगे तो यह जाएगा पी एफ इक्वल टू 128 माइनस असी साल्व करेंगे यह हो गया आपका 48 न्यूटन यह हो गया एफ़र्ट लास्ट डू टू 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 टू